सालों से तो मैं ही करती आ रही हूँ, हम परमपरा है ये आश्रम की परमपरा वो जो मैं दे करूँ, अधिकार वो जो मैं बता जानती दह बाबाजी के शौक, रोज नहीं लड़कियां चाहिए होती है स्वाइप का सकते हैं मैं आपको, मोबी खुली आखों से दोस्तो जब से बेफ स्रीज का ट्रेंड चला है, लोग मोबीज को भूलते जा रहे हैं इन बेफ स्रीज में हमें ओ सब देखने को मिलता है, जो मोबीज में नहीं होता इन बेफ स्रीज में गाली गलाउच और 18 पलस सीन तो दिल खोल कर परूसा जाता है आज हम आपको ऐसी इंडियन बेफ स्रीज के बारे में बताएंगे, जिने अगर आप हिंदी बेफ स्रीज का हैं, तो कुछ गलत नहीं होगा देख दनुआ, तु एक महीने से अकेलो अकेलो खा रहो है, हमने कुछ कही, ना अब भूरी को स्वाथ थोड़ो हमें भी रंदे आज तलग कोई बहु बेटी बचना सके इनकी हवस्य, जब जिसे चाहें, टांगों के बीच बेदे लेवे हैं हरामी सुस्वे नमबर वन पर है चरम सुक, फ्लाइट नमबर 69 इस बेपसरिज को उल्लू पर रिलिच किया गया है, जो कि ड्रामा और रोमास पर अधारित है बेपसरिज की स्टोरी की अगर हम बात करें, तो बेपसरिज की स्टोरी एक गाउं की लड़की की है जो सहर आई है मुंबई में पढ़ने के लिए, लेकिन बात ऐसी है कि ओ यहां आके ओ सारे एक्सपरियेंस को फील करना चाहती है जो अपने घर में रहकर अपने पैरेंट के साथ नहीं कर सकती थी इस बेपसरिज में आपको काफी सारे बोल्ड सिन देखने को मिलने वाले है नमबर टू पर है कमाथी पूरा बेपसरिज की स्टोरी के अगर हम बात करें तो बेपसरिज की स्टोरी क्राइम एंड थीलर अक्टिविटी के उपर अधारित है इस कम्पलिट बेपसरिज में सीरियल किलीन मडर के मिस्टरी को सौल्व करने की कोशिस की गई है जो की आपको बहुत ज्यादा इंट्रेस्टिंग लगने वाली है बेपसरिज को 8 मार्च 2021 में रिलीज किया गया है अगर आप इस बेपसरिज को देखना चाहते हैं तो होटी स्टार पर फिरी में हिंदी और तमील दोनों ही लांग्वेज में देख सकते हैं ना दो मुझे उस मरियोई लड़की में को इंट्रेस्ट है और ना है उसके कादल में है बस मेरे कुछ सवालों का जवाब देदो पूचो तमें अब भी नींद में बिच्छू देखाय देते नमबर तीन पर है आटो संकर इस बेपसरीश को जीफाइट पर रिलिश किया गया है जो कि ड्रामा और थिलर के उपर अधारी थै बेपसरीश की स्टोरी की अगर हम बात करें तो बेप स्रीज की स्टोरी एक सची घटना पर अधारित है जो कि आपको दिखाएगी आटो संकर के लाइब को कि किस तरह से ओ आटो रिक्सा चलाने वाला एक गाइंगेस्टर में कन्वर्ट होता है और चेन्नाई में 1985 से लेकर 1995 तक राज करता है और इसी के उपर बेश करके यह कंप्लिट बेप स्रीज बनी है अगर आप इस बेप स्रीज को देखना चाहते हैं तो डारेक्टरली जीप फाइपर देख सकते हैं भूग से घूमने वाले कित्टों का लाशों को नोच कर खाना कोई नई बात नहीं प्रिष्टे नाते छोड अघुरियों की तरहा निशाचर जैसी है सिंदगी हमारी इस बार गलती को माफ करना इश्वर है गुस्दा आया तो लोगों को काट डाला पैसा खाना इच्छा पूरी करना ही जिंदगी सुनो मेरे खून से लथपत मिटी की कानी दोस्तो आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें और चैनल पर नाए है तो इसे सब्सक्राइब करें मिलता है नेस्ट वीडियो में नाई वेप स्रिच के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई